खाजा से एराग तक डबल युद शुरू खाजा युद धीरे धीरे मेडलीस्ट से लेकर पश्यम एशिया तक फैल चुका है अब जो खबरें आ रही हैं वो हैरान करने वाली है पिछले असे दिनों में इस्रैल और हमास के बीच शड़ी जंग में डबल युद शुरू हो चुका है हालात ये हो गए हैं कि एक तरफ गाजा में इस्रैली सेना हमास के लड़ाकों से आर पार की जंग कर रही है जब कि दूसरी तरफ लिबनान बॉड़र के दरफ से हिजबुल्ला के लड़ाके इस्रैली सैनिकों पर घात लगा कर हमले कर रही हैं यहां तक कि हूथी लड़ाकों ने इस्रैल के साथ-साथ अमेरिकी सैनिय ठेकानों पर हमले बहुत तेज कर दिये हैं यहां तक कि इरान के कताई भेजबुल्ला लड़ाकों ने इरात और सीरिया में अमेरिकी सैनिय ठेकानों पर रॉकेट से हमले किये हैं जिसकी वज़े से अमेरिकी सेना के होश उड़ गए हैं, हम आपको डबल युद में ट्रिपल अट्रैक की वो हकीकत दिखा रहे हैं, जो आने वाले दिनों में इस्रेल और अमेरिका के लिए नासूर बनने जा रही है। भले ही प्रधान मंत्री नेतन याहू और उनकी सेना के टॉप कमांडर दावा करें कि इस्रेल की आईडियाफ ने पूरे उत्तरी घासा पर कबजा कर दिया है, लेकिन हकीकत में अभी भी हजारों हमास लड़ा के इस्रेली सेना पर घात लगा कर भीशन हमले कर रहे हैं। गाजा में भले ही इस्रेली सेना ने बढ़त बना रखी हो, लेकिन इस्रेल के पीम नेतन याहू को भी मानना पड़ा है, कि गाजा युद में इस्रेली सेनी काफी संख्या में मारे गए हैं। जो हालात को और बदतर बना रहा है। इस्रेली खुद मान चुका है कि उसके 475 से जादा सैनिक अब तक जंग में मारे जा चुके हैं। यांकड़ा वाकई इस्रेल के लिए बहुत बड़े खत्रे की घंटी है। लेकिन इस खत्रे से बड़ा खत्रा अब मिडल इस्ट से लेकर पश्चल एशिया तक फैल चुका है। क्योंकि हूथी और इरान समर्थित कताई भेजबुला लड़ाकों ने इस्रेल और अमेरिका के सैन ने अड़ों पर एक साथ हमले शुरू कर दिये है। पहले आप ये जान लेजिए कि हूथी और इरान समर्थित लड़ाकों ने अमेरिका पर कहा हमला किया है। अमेरिका ने ये तो नहीं बताया है कि इरान समर्थित लड़ाकों ने अमेरिकी सेना पर कब हमला किया था लेकिन ये ज़रूर बताया है कि उत्तरी इराक में मौझूद अमेरिका के एरबिल एर बेस पर ड्रून से हमला किया गया था अमेरिका की रक्षा सची लॉइड आस्टिन के मुताबिक इराक में अमेरिकी सैनिकों पर गया हमला इरान समर्थित कताई भेजबुला के लड़ाकों के इस हमले में वैसे तो कई अमेरिकी सैनिक घायल हुए लेकिन तीन सैनिक बेहत गंभी रूप से घायल है हमास, हिजबुला और हूथी, इस्रैल अमेरिका पर भाड़ी मिडल इस्ट से लेकर पश्चे मेश्या तक इस्रैल और अमेरिकी सैनिक घायल पर हो रहे हमले साबित कर रहे हैं कि इरान रूस की शैपर अब जंग में खुल कर कूदने लगा है हूथी चुन-चुन कर समंदर में इस्रैल और अमेरिकी जहाजों और टैंकोरों पर हमले कर रहा है यही वज़े है कि अब अमेरिका ने इरान के कताई भेजबुला के लड़ाकों पर ऐसा भीशन हमला किया है जिसकी वज़े से पश्ची मेशिया में जंग तेज होने के दावे किये जाने लगे है हम आपको बताते हैं कि अमेरिका ने इरान के कताई भेजबुला लड़ाकों पर जोरतार एरस्ट्रैक की है जरा देखिए कैसे अमेरिकी रक्षासेचेख लॉयड ओस्टिन के मुताबिक अमेरिकी सेना ने इरान-समर्थित कताई भेजबुला पर वहीशन हवाई हमले किये हैं कताई भेजबुला पर अमेरिका ने यह हमले इराक और सीरिया में किये हैं यानि 25 दिसंबर को अमेरिकी सेना ने कताई भेजबुला पर हमला किया था। लड़ाकों विमानों और मिसाइलों से इरान समर्थित कताई भेजबुला लड़ाकों के तीन ठेकानों को अमेरिकी हमले में तबाह करने का दावा किया गया है। ये सठीक हमले एराक और सीरिया में अमेरिकी अधिकारियों के खिलाफ इरान प्रयोजित मिलीशिया हमलों का जवाब है। कताई भेजबुला सरीखे समुहों ने आर्बिल एर बेस पर हमला किया था। और ना ही कोई समझोता वो आखिरी दम तक जंग करेगा। गाजा पट्टी में इस वक्त उत्तरी गाजा से ज़ादा भीशन जंग दक्षनी गाजा में चल रही है। हालात ये हो गए हैं कि इसरेल और हमास की जंग थमने की एक और उम्मीद को बड़ा जटका लगा है। 24 दिसंबर को इसरेली मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया किया कि हमास और इसलामिक जिहाद आतंकी संगटों ने एजिप्ट या कहें कि मिस्र के उस प्रस्ताओ को ठोकरा दिया है जिसमें कहा गया था कि अगर ये दोनों संगटों गाजा के हुकोमत किसी तीसरी त दाकत को सौंटेते हैं तो इसरेल पर्मानेंट सीज फायर कर देगा लेकिन हमास के टॉप कमांडर्स में इस प्रस्ताओ को पूरी तरह से खारिज कर दिया है हम आपको हमास नेता याया सेंवार का वो दावा दिखाने जा रहे है जिसमें इसरेली सेना को भारी नुकसान का दावा किया गया है हमास के कसाई का दावा मार दिये 1500 इसरेली सेन इसरेल की मीडिया रिपोर्ट के मुताविक हमास के टॉप नेता और कमांडर याया सेनवार ने दावा किया कि हमास की सैन्य शाखा अल कसम ब्रिगड ने 5000 से अधिक इस्रैली सैनिकों को निशाना पनाया और उनमें से करीब 1500 इस्रैली सैनिकों को मार डाला है हलाकि ऐसा कोई आंकड़ा इस्रैल की ओर से जारी नहीं किया गया है हमास नेता सिन्वार ने इस्रैली सैन्य उपकरणों को नश्ट करने की संख्या के बारे में भी बढ़ा चड़ा कर दावा करते हुए कहा कि हमास ने 750 इस्रैली सैन्य वाहनों को तबाह कर दिया है सिन्वार ने इस्रेल का जिक्र करते हुए कहा कि उसके कब्जी को मान लेने की शर्टों पर कभी समझोता नहीं होगा और नहीं हमास कभी सरंडर करेगा दूसरी तरफ इस्रेल के प्रधान मंतरी बेनमीन नेतन्याहू ने गाजा का दोरा किया है और साफ शब्दो में कहा है कि हम फिर साफ करदेना चाते हैं कि इस्रेली सेना इस जन्ग को तबतक बंद नहीं करेगी जब तक भो घाजा में मौजूद हर आतन की संगटन का कभजा को नहीं करदेगी अमस शोगथ जुब ननसी बाइदन, जन्ग कर्देगी जन्ग कि इस्रेल के प्यशन हमलो से घाजा लगबग तबाहो चुका है जरादे कि फलिस्तीनी कि सहलत मे पहँ चुका है इस्रेल के उपरेशन स्वार्ड ओफ आइरन के तहत इस्रेल ने सबसे ज़ादा भीशन हमले उत्तर गाजा में किये है साल 2023 में गाजा पट्टी में हुए इस्रेली हमलों में अब तक एक लाग से ज़ादा इमारतें गाजा में तबाहो चुकी है उत्तरी गाजा के लगपक 11 लाख के आबादी में से 85 फीजदी फिलिस्तीनी हमास समर्थक भाग चुके हैं ज्यादा तर फिलिस्तीनी उत्तरी गाजा से दक्षन गाजा की तरफ भागे हैं इस्रेल की IDF का दावा है कि उसने 7 अक्टूबर से अब तक 22,000 से अधिक टार्गेट्स पर हमला किया है और उन्हें तबाह कर दिया है 80 दिनों से जादा की जन में इस्रेल ने हमास के हर उस ठिकाने को तबाह किया है जहां से हमास या तो हमला कर रहा था या फिर उसके लड़ाके चिपे हुए थे अमेरिकी मीडिया के रिपोर्ट के मताबिक इस्रेल ने दक्षनी गाजा में भायानक बंबारी शुरू कर दी है दक्षनी गाजा में इसरेली वायुसीना 907 किलो के सैक्णो बं गिरा रही है एक्सपॉर्ट्स के मुताबिक अमेरिका ने भी किसी देश के रिहाईशी इलाके में इतने बम नहीं गिराए हैं कुल मिलाकर हमास, हेजबुला और हूथी तीनों संगठनों के लड़ाके इस्रेल और अमेरिका से लंबे युद्ध की तैयारी में जुट चुके हैं चीन, इरान, रूस की शैपर अब मिडल इस्ट और पश्ची मेश्या में ऐसा डबल युद्ध शुरू हो चुका है जो नए साल में दीसरे विश्युद का बड़ा कारण बन सकता है